हेलो चैंपियंस, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं ऐसे मौसम लेके आया हूं माइंड मैप सीरीज में एटम नामक चैप्टर। पहले मैं बता दूं माइंड मैप सीरीज है किस लिए, क्योंकि कुछ शिरोमणि लोग कह रहे हैं सर बड़ा लेक्चर नहीं है, डिटेल में नहीं है। देखो बेटा, माइंड मैप सीरीज किस लिए है कि आप लगाओ हेडफोन, निकालो पेन, निकालो अपने नोट्स, फटाफट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले 10-15 मिनट में रिवाइज कर लो। इसलिए है माइंड मैप सीरीज। डिटेल में डिस्कशन के लिए हम उम्मीद सीरीज में मिलेंगे ना, परेशान काहे होते हो? तो भाई साहब एटम में सबसे पहले बात करेंगे रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट की। उन्होंने क्या बताया? उन्होंने देखा कि गोल्ड के फॉइल पर अल्फा पार्टिकल का बम्बार्डमेंट करा दिया, ठीक है। तो रदरफोर्ड को कोई समस्या नहीं थी, कोई समस्या नहीं हुई। समस्या खाली एक बात से हुई कि जो एक पार्टिकल बाउंस बैक करके आया। क्यों? क्योंकि यहां बहुत सारे पार्टिकल सीधे चले गए, एक पार्टिकल, एक पार्टिकल बाउंस बैक करके आया बहुत सारे पार्टिकल्स में। तो उन्होंने सोचा यार ऐसे कैसे हो सकता है, क्योंकि इससे पहले थॉम्सन का मॉडल था, थॉम्सन के मॉडल में यह था कि सारा सारा मास फैला हुआ है, जब मास फैला होगा कोई चीज किसी हल्की बॉडी से टकराएगा तो बाउंस बैक नहीं करेगा। तो रदरफोर्ड ने सोचा यार कहीं ना कहीं बहुत बड़ा मास रखा है तभी कोई चीज से टकरा के वापस लौट रहा है, तो वहां पे कौन है जहां पे बहुत सारा मास रखा है? तो उन्होंने कहा कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है भैया थॉम्सन जी के मॉडल में। तो उन्होंने कहा भाई साहब कि सारा सारा मास एटम का मतलब न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन किसी एक जगह पे लोकेटेड है और चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर काटिंग and carting and carting, a lot of carting, चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर काट रहा है, जैसे प्लेनेटरी सिस्टम होता है वैसे ही मॉडल था। अच्छा, तो सबके जान में जान आई कि एटम में पूरा मास एक जगह रखा होता है, इलेक्ट्रॉन चक्कर काटता है, बाकी जगह पूरा पूरे पूरा जो जगह है वो खाली होता है। ठीक है भाई, फिर कुछ कुछ मैथमेटिकल कैलकुलेशन करी गई। ये बी इंपैक्ट पैरामीटर है, ये खाली दिखाने के लिए है, कुछ याद ज्यादा मत करना, ठीक है। ये बी इंपैक्ट पैरामीटर, ये अल्फा पार्टिकल आया, यहां से डेविएट हो गया, ये थीटा है, ये आपका जो है न्यूक्लियस जो भी है हमारा जो एटम है उसके पंचायत की बात कर रहे हैं। अब इन्होंने ये एक फॉर्मूला देखा कि ऐसा कुछ आता है, ठीक है। फिर क्लोजेस्ट डिस्टेंस ऑफ अप्रोच, अगर वो सीधा सीधा आ रहा है तो क्लोजेस्ट डिस्टेंस ऑफ अप्रोच क्या होगा? सिंपल, जितनी काइनेटिक एनर्जी है सारी सारी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, वो क्लोजेस्ट डिस्टेंस ऑफ अप्रोच हो जाएगी। हम्म, ये इतनी बात थी, थी तो थी, कोई बात नहीं। फिर समस्या, समस्या आई, समस्या क्या आई? इलेक्ट्रॉन चक्कर काटिंग, that means electron is accelerating. कोई भी पार्टिकल अगर सर्किल पे चलता है, इलेक्ट्रॉन यहां घूम रहा है, सर्किल पे चल रहा है we velocity से, तो यहां होगा एक्सेलरेशन, और ये एक्सेलरेशन होगा सेंटर की तरफ होगा। और किसी के पास अगर एक्सेलरेशन होगा, किसी मतलब पार्टिकल के पास अगर एक्सेलरेशन होगा तो वो रेडिएट करेगा, ईएम वेव रेडिएट करेगा। तो ये भैया करेगा ईएम वेव का रेडिएशन, ये करेगा ईएम वेव का रेडिएशन। ईएम वेव का रेडिएशन मतलब एनर्जी जाएगी, जब एनर्जी जाएगी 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 और पूरी एनर्जी खत्म होने लगेगी तो ये ऐसे ऐसे घूमेगा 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 और खत्म हो जाएगा, कोलैप्स कर जाएगा।
कोलैप्स कर जाएगा, जबकि ऐसा नहीं होता है, जबकि ऐसा नहीं होता। इलेक्ट्रॉन चक्कर काटता रहता है, मौज में रहता है, कोलैप्स नहीं करता है। तो ये ड्रॉबैक है। ड्रॉबैक क्या है? इलेक्ट्रॉन चक्कर काट रहा है तो गिरा क्यों नहीं? और जब चक्कर काट रहा है, चारों तरफ घूम रहा है, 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 तो हर पॉसिबल एनर्जी भी रेडिएट करेगा। तो जो स्पेक्ट्रम आना चाहिए, जो एनर्जी स्पेक्ट्रम आना चाहिए, वो कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, जबकि वो आता है लाइन। तो ये सब ड्रॉबैक निकले। क्या कि ये इलेक्ट्रॉन जब यहां चक्कर काट रहा है तो एक्सेलरेट हो रहा है, एक्सेलरेट हो रहा है, तो कुछ ना कुछ ईएम वेव रेडिएट करेगा, कुछ एनर्जी रेडिएट करेगा, धीरे धीरे कोलैप्स कर जाएगा। तो हर पॉसिबल रेडिएशन को भी रेडिएट करेगा, हर पॉसिबल वेवलेंथ को भी रेडिएट करेगा, जबकि ऐसा नहीं होता था। तो ये थे ड्रॉबैक्स। चलो भाई ड्रॉबैक आ गए। तो इन्हीं के स्टूडेंट बोर, बोर ने कहा टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, कुछ एजम्पशंस करे, कुछ एजम्पशंस करे। क्या एजम्पशंस करे कि इलेक्ट्रॉन सर्कुलर ऑर्बिट में घूमेगा, सर्कुलर ऑर्बिट में घूमेगा और ये ऑर्बिट स्टेबल होंगे, ठीक है, ये ऑर्बिट स्टेबल होंगे, कुछ परमिटेड ऑर्बिट में ही घूमेगा और ये स्टेबल ऑर्बिट होंगे। दूसरी बात क्या देखी उन्होंने, उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रॉन जब घूमेंगे तो एंगुलर मोमेंटम जो आएगा वो एच बाई टू पाई का मल्टीपल आएगा, एच बाई टू पाई का मल्टीपल आएगा। तो एंगुलर मोमेंटम जो आएगा यहां पे वो एच बाई टू पाई का मल्टीपल आएगा। एल की जो वैल्यू आएगी वो एल जो आएगा वो एच बाई टू पाई का मल्टीपल आएगा, एच बाई टू आएगा और यहां पे एन लगा दो, इसका इंटीजर मल्टीपल आएगा। H by two pi, three H by two pi, four H by two pi, five H by two pi and so on, ये रहेगा एंगुलर मोमेंटम। ठीक है, तो ये जो स्पेक्ट्रम आता है वो क्यों होता है? सिंपल सी बात है, स्पेक्ट्रम इसलिए आता है क्योंकि कोई इलेक्ट्रॉन एक जगह से दूसरी जगह कूदता है। मतलब जब वो स्टेबल ऑर्बिट में घूमेगा तो किसी प्रकार का कोई रेडिएशन नहीं देगा। रेडिएशन देगा कब? जब एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में कूदेगा। जब एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में कूदेगा तब वो एनर्जी रेडिएट करेगा, नहीं तो एनर्जी रेडिएट नहीं करेगा। वाह, तब तो बहुत शानदार बात हो गई। हाँ, बहुत शानदार बात हो गई बेटा। वो अगर इस ऑर्बिट में घूमेगा तो कभी एनर्जी रेडिएट नहीं करेगा। तो मैक्सवेल की जितनी समझ, मैक्सवेल ने जो जो उंगलियां उठाई थी, जो मैक्सवेल की थ्योरी से रदरफोर्ड वाले एक्सपेरिमेंट में जो जो उंगलियां उठी थी कि कॉन्टिन्यूअस स्पेक्ट्रम नहीं होता है, डिस्क्रीट होता है, तो ये बात यहां से आ गई। ठीक है, और वो गिर क्यों नहीं रहा है? क्योंकि बोला गया कि जब स्टेबल ऑर्बिट में रहेगा तो वो एनर्जी एनर्जी रेडिएट नहीं करेगा, उस दिन चिल करेगा। ठीक है, ये सारी बातें बताई गई, समझाई गई। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर आगे <clears throat> फिर आगे फिर आगे हुआ ये, ठीक है, फिर आगे हुआ ये कि ये अगर सर्किल पे घूम रहा है, सर्किल पे घूम रहा है, तो यहां पे मान लो चार्ज है, कितना है?
अंदर जेड चार्ज है और यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है। देखो ये जो इनका भी मॉडल कोई बहुत अच्छा मॉडल नहीं था, क्योंकि ये केवल एक इलेक्ट्रॉन के लिए वैलिड था, केवल एक इलेक्ट्रॉन के लिए वैलिड था। अब यहाँ लग रहा है क्या, फोर्स लग रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स सेंट्रिपिटल फोर्स का काम करेगा। तो यहाँ पे यह बताया गया, यहाँ पे यह बताया गया कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है ये सेंट्रिपिटल फोर्स का काम करेगा। तो ये इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो लग रहा है ये, ये सेंट्रिपिटल फोर्स का काम कर रहा है। और यहाँ पे जो एंगुलर मोमेंटम है किसी गिवन ऑर्बिट में वो M V R is equal to N H by two pi का है, ठीक है। और ये ऐसा है, ये दो बातें इन्होंने इनको मतलब इन्होंने यूज करी कि वो स्टेबल ऑर्बिट में घूम रहा हो तो M V R is equal to N H by two pi होगा, और इस समय ये सर्किल पे घूम रहा होगा तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स सेंट्रिपिटल फोर्स बनेगा। और ये बताया गया कि ये मॉडल केवल एक इलेक्ट्रॉन के लिए है, हाइड्रोजन लाइक जिनमें एक इलेक्ट्रॉन हो, हाइड्रोजन लाइक उन सब के लिए है। ठीक है, ये सारी बातें हमें समझ में आ गई, हमें कोई दिक्कत वाली बात भी नहीं है। फिर इसको यूज करके निकाला गया क्या, वेलोसिटी। क्या निकाला गया, वेलोसिटी निकाला गया। वेलोसिटी जो आया वो जेड बाई एन के प्रोपोर्शनल आया। क्या आया, जेड बाई एन के प्रोपोर्शनल आया। तो रेडियस क्या आया, radius N square by Z के प्रोपोर्शनल आया। रेडियस क्या है, एन स्क्वायर बाई जेड के प्रोपोर्शनल आया। तो revolution, time period of revolution T is equal to क्या होगा, two pi R by V होगा, two pi R by V होगा। तो अगर देखा जाए टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, आर बाई वी के प्रोपोर्शनल होगा, आर बाई वी के प्रोपोर्शनल होगा। तो टी की वैल्यू क्या आएगी, R N square by Z. V क्या होगा, जेड बाई एन। तो टाइम क्या आएगा, प्रोपोर्शनल हो जाएगा N cube by Z square. Time period N cube by Z square proportional होगा। ये सारी बातें आपको रटी हुई होनी चाहिए। टाइम पीरियड आएगा N cube by Z square के। अब अगर हम बात करें frequency, frequency inversely proportional to time period होता है। तो फ्रीक्वेंसी क्या आएगा, फ्रीक्वेंसी हो जाएगा Z square by N cube के प्रोपोर्शनल। ठीक है, frequency Z square by N cube के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। अच्छा, जब ये इलेक्ट्रॉन चारों तरफ चक्कर काटेगा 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 बहुत काटेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो होगी होगी, लेकिन एक मैग्नेटिक फील्ड भी पैदा करेगा। वो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, तो देखो कभी कोई इलेक्ट्रॉन चक्कर काटता है ऐसे ऐसे चक्कर काट रहा है, ठीक है, तो उसके वजह से करंट होगी, करंट होगी, करंट का सेंस हो जाएगा ऐसा, करंट का सेंस उसके मोशन के उल्टा, तो ऐसा आएगा। तो मतलब एक मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे अंदर की तरफ पैदा होगी। मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड होती है प्रोपोर्शनल आई और रेडियस के। आई क्या हो जाता है, आई हो जाता है charge into F, charge into frequency, और रेडियस के, मतलब मैग्नेटिक फील्ड प्रोपोर्शनल आएगा फ्रीक्वेंसी और रेडियस के रेशियो के। तो फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी है Z square by N cube, ठीक है, और रेडियस है एन स्क्वायर बाई जेड, तो यहां पे क्या आएगा, जेड क्यूब बाई एन की पावर फाइव, ये, ठीक है, ये आएगा मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेटिक फील्ड कुछ ऐसा आएगा, ऐसा आएगा। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस स्लाइड से आज तक कम से कम 25 से 30 सवाल आए हैं। क्या बोला आपने? 25 से 30 सवाल आए हैं। बेटा ये डीपी स्लाइड है, डीपी स्लाइड है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा, जितने लोग ये लोग, जितने लोग ये क्लास देखना, जितने लोग ये क्लास देखना, मैं उन सभी से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एटम के पीवाईक्यू करना और इस स्लाइड से जितने क्वेश्चन तुम्हें मिले कमेंट करके बताना, कमेंट करके बताना। आप रिवाइज कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, हम देख रहे हैं, तुम देख रहे हो, जान रहे हैं, पूरी दुनिया इधर उधर की बातें कर रही है। तुम एक काम करो, एटम नाम का गूगल करो कि पीवाईक्यू NEET के एटम नाम के चैप्टर से कितने आए हैं, ठीक है। जेई के भी देख लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तुम गर्दा कर दोगे, तुम बहुत तेज आदमी हो। और देखना और बताना कि इस स्लाइड से कितने क्वेश्चन आए हैं और तुमने कितने कर लिए हैं, ठीक है। इंतजार करेंगे तुम्हारा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम। एनर्जी लेवल, अब ये घूम रहा होगा, कौन है घूम रहा होगा? ये प्लेनेटरी सिस्टम जैसे ग्रेविटेशन में होता था, काइनेटिक एनर्जी होती थी, पोटेंशियल एनर्जी होती थी, टोटल एनर्जी होती थी, ये सारी बवाल होती थी, वैसे यहां पे भी होगा। तो यहां पे क्या होगा, अगर चलेगा तो इसके बाद एक काइनेटिक, एक टोटल एनर्जी होगी, ये, ये टोटल एनर्जी होगी, और एक काइनेटिक एनर्जी होगी। काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी का मैग्नीट्यूड सेम होता है, इस बात का ध्यान रखना। पोटेंशियल एनर्जी टोटल एनर्जी का टू टाइम्स होता है, पोटेंशियल एनर्जी टोटल एनर्जी का टू टाइम्स होता है। तो अगर मैं लिख दूं यहां पर, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी क्या आएगी, 13.6 Z square by N square, यह हाइड्रोजन लाइक के लिए है। पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, नेगेटिव नहीं हो सकता, समझे, शिरोमणि मत बनो मेरी तरह तुम। Z square by N square. Total energy, total energy magnitude kinetic energy बराबर होगा लेकिन नेगेटिव होगा, ऐसे आएगा। ये, ये जो बात लिखी है तब लिखी है जब, जब इंफिनिटी को आपने रेफरेंस लिया, जब आपने इंफिनिटी को रेफरेंस लिया तब के लिए लिखा है, तब के लिए लिखा है। तो आपने एक बात देखी कि total energy minus times of kinetic energy बराबर है। पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी का आधा, ऐसे। ये आपको याद होना चाहिए, ये आपको याद होना चाहिए। इसी में हम बाइंडिंग एनर्जी की बात करेंगे। बाइंडिंग एनर्जी हो जाएगा क्या, minus times of total energy, मतलब इतनी एनर्जी दे दो कि छोड़ के चला जाए इलेक्ट्रॉन, छोड़ के चला जाए इलेक्ट्रॉन। तो टोटल एनर्जी क्या हो गया भाई साहब, minus thirteen point six Z square by N square.
ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी में आता है 27.2, वो भी माइनस का Z square by N square. ये माइनस आता है क्योंकि बाउंडेड होता है इलेक्ट्रॉन, माइनस होता है क्योंकि बाउंडेड होता है इलेक्ट्रॉन। और ये तुमने ग्रेविटेशन में भी किया है, ये तुमने ग्रेविटेशन में भी किया है, सेम चीज, डिट्टो सेम चीज। तो इलेक्ट्रॉन जब स्टेबल ऑर्बिट में घूमता है तो इतनी एनर्जी लेके घूमता है, जिसमें कुछ कंट्रीब्यूशन काइनेटिक एनर्जी का होता है, कुछ कंट्रीब्यूशन पोटेंशियल एनर्जी का होता है। और ये तब पोटेंशियल एनर्जी लिखी गई जब इंफिनिटी को इन्होंने रेफरेंस लिया है, इंफिनिटी को रेफरेंस लिया है। अगर मैं, अगर मैं n is equal to one को रेफरेंस ले लूं, n is equal to one को रेफरेंस ले लूं, तो n is equal to one की एनर्जी जीरो करनी होगी। तो n is equal to one की एनर्जी जीरो करने मतलब क्या हो गया, ध्यान से सुनो एक अच्छी सी बात। अगर मैं बोलूं कि ये n is equal to, ये n is equal to infinity reference है, तो यहां पोटेंशियल एनर्जी जीरो है। अगर मैं n is equal to, n is equal to infinity reference लेता हूं तब के लिए ऐसी वैल्यू है। अगर मैं n is equal to one को रेफरेंस लेना चाहता हूं, यहां पोटेंशियल एनर्जी जीरो करना चाहता हूं, यहां पोटेंशियल एनर्जी जीरो करना चाहता हूं, इसका मतलब n is equal to one पे जो पोटेंशियल एनर्जी है उसी से मैं सबको उसी वही वैल्यू सब में मैं ऐड करते हुए चला जाऊंगा, चला जाऊंगा। तो n is equal to one रखो जरा, रख दिया, कितना है माइनस ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू। इसको जीरो करने के लिए यहां प्लस ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू करना होगा ना, तो अब तुमको सब जगह प्लस ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू करना होगा। इसका मतलब इस केस में जब यहां एनर्जी लिखोगे तो आएगा प्लस ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू, क्या आएगा प्लस ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू, ठीक है, जेड स्क्वायर। समझे? n is equal to one को रेफरेंस लिया, मतलब n is equal to one पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी आती थी ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू, इसको जीरो किया, इसका मतलब प्लस ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू किया होगा, तो हर जगह ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू जोड़ते चले जाओ, आ जाएगा। ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और इस पे सवाल आता है, अब ढूंढ के कर लेना। सिंपल सी बात है, जिसको अगर मान लो, फिर से समझा देते हैं, मान लो इसका नंबर ए, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, और ये जाके इंफिनिटी है, कोई इंफिनिटी है, यहां पे वैल्यू जीरो है, यहां वैल्यू जीरो है, इसकी वैल्यू एक्स है, इसकी वैल्यू वाई है, इसकी वैल्यू जेड है, इसकी value W and so on. अब तुम चाहते हो कि इसकी वैल्यू जीरो कर दे, टू वाले की वैल्यू जीरो कर दे, इसका मतलब यहां वन में क्या लिखा जाएगा एक्स माइनस वाई, टू वाले में क्या लिखा जाएगा जीरो, थ्री वाले में क्या लिखा जाएगा जेड माइनस वाई, फोर वाले में क्या लिखा जाएगा डब्ल्यू माइनस वाई, और n is equal to infinity में क्या लिखा जाएगा माइनस वाई। अब बुद्धि में बात गई, जिसको रेफरेंस लेते हैं उसी की वैल्यू से सब जगह माइनस कर देते हैं। यह सवाल इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी आया है, यह सवाल इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी है, यह सवाल ग्रेविटेशन में भी है, यही सवाल यहां पे भी है। और ढूंढ के कर लेना, मिल जाए तो बोलना लव यू झम से, ठीक है, मिलेगा, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अब एनर्जी लेवल मैंने बताया आपको क्या होता है, हाइड्रोजन के लिए, हाइड्रोजन के लिए जेड वन लिखते हैं, ठीक है, और एनर्जी टोटल क्या लिखते हैं, माइनस का thirteen point six, Z square by N square होता है।
क्या होता है? Z square by N square होता है। तो यहाँ क्या लिखा जाएगा? माइनस का थर्टीन पॉइंट सिक्स किसके लिए? हाइड्रोजन के लिए, और बाई एन स्क्वायर। ये हाइड्रोजन के लिए हो गया। एन की वैल्यू वन टू थ्री रखते जाओ, एनर्जी आती चली जाएगी। एक रिक्वेस्ट है आपसे, एक रिक्वेस्ट है क्या, यहाँ के लिए काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी लिखो। बहुत सारे बच्चों ने सोडियम उसको एल्यूमिनियम की रेडियस पूछी थी, आंसर बताया था, लव यू, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी सबकी चाहिए मुझे, काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी सबकी चाहिए, काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी सबकी चाहिए, सबकी काइनेटिक पोटेंशियल लिखना है तुम्हें, एक की बता देना, सबकी मत बताना, ठीक है। लिखना सबकी, किसी एक की बता देना जहाँ की तुम्हारी मन करेगा। और, और अपनी मर्जी के हिसाब से बताना तुमने किस एन को रेफरेंस लिया है। अगर मान लो अभी लिख देना ये तो n is equal to infinity का है, चलो हम ही बोल देते हैं। अगर मैं n is equal to one को, n is equal to one को रेफरेंस लेते हैं, रेफरेंस लेते हैं, then, then potential energy of n is equal to two and n is equal to infinity. अब बता देना, क्वेश्चन तो समझ ही गए होगे भाई साहब। आपको काइनेटिक और पोटेंशियल इन सभी ऑर्बिट की बतानी जब ये स्टैंडर्ड रेफरेंस लिया गया तब के लिए। अब आपको काइनेटिक और काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी बतानी है तब जब मैंने n is equal to one को रेफरेंस लिया है तब पोटेंशियल एनर्जी टू और इंफिनिटी की बतानी है, ठीक है। चलो वेट करेंगे हम तुम्हारा। चलो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम क्या है? देखो आपको बताया गया कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम डिस्क्रीट होता है। डिस्क्रीट क्यों होता है? क्योंकि वो पर्टिकुलर लेवल से ही जंप करता है, ऐसे नहीं हर पॉसिबल लेवल में नहीं जा सकता है। कौन पॉसिबल लेवल से जंप कर सकता है? इम्पॉसिबल लेवल से जंप कर सकता है, सारे पॉसिबल उससे जंप नहीं कर सकता है, ठीक है। इसी वजह से जो ये स्पेक्ट्रम आता है उसमें एक डेफिनेट वेवलेंथ होती है, सारी वेवलेंथ नहीं होती, डेफिनेट वेवलेंथ होती है। इसीलिए इनको बोला गया फिंगरप्रिंट ऑफ एटम, क्योंकि ये पर्टिकुलर उसको बताते हैं, एनर्जी लेवल के हिसाब से ही रेडिएशन को बताते हैं। अच्छा हाँ, जब एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में कोई कूदेगा तो एनर्जी रेडिएट करेगा, वो एनर्जी आएगी एच सी बाई लैम्डा। वो क्या आएगी? H C by lambda. तो जब हम यहाँ से लैम्डा की वैल्यू निकालेंगे तो लैम्डा की वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी? H C divide by delta E आ जाएगी, ये आ जाएगी। इसी को जब सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास फॉर्मूला जो बन के आता है वो ये बन के आता है, ये बन के आता है। लैम्डा की वैल्यू जाती है one by R Z square, ऊपर नौ सौ बारह, नीचे one by N one square, one by N two square, ये आ जाता है, ये आ जाता है। ये फॉर्मूला आपको बेहतरीन तरीके से याद होना चाहिए, ठीक है। क्या किया होगा एच सी बाई, ये क्या किया होगा ये देख लो, ये किया होगा ये कि H C by lambda is equal to क्या लिखा होगा, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, ठीक है, और यहाँ पे one by N one square minus one by N two square किया होगा।
ठीक है, इसको ऐसे कर दो, फाइनल माइनस इनिशियल कर दो, ये आ जाएगा। अब ये लैम्डा निकाल लो एच सी डिवाइड बाई करके, सिंपल, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। इसी से ये फॉर्मूला बन के आया है। ठीक है, चलो अब जब हम जंप करते हैं, जब हम जंप करते हैं उसके हिसाब से अलग-अलग सीरीज आती हैं, अलग-अलग सीरीज आती हैं। ठीक है, कौन-कौन सी सीरीज होती है मैं आपको बता देता हूं, कौन-कौन सी सीरीज होती है मैं बता देता हूं आपको। लाइमन, कौन किसी लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट, फुंड। जब आप फाइनली वन में आते हैं, कहां से, कहीं से, तो लाइमन बनता है। फाइनली आप टू में जंप करते हैं तो बामर बनता है। फाइनली आप थ्री में जंप करते हैं तो पाशन। फाइनली आप फोर में जंप करते हैं तो ब्रैकेट। फुंड कहां था? जब फाइव में जंप करते हैं तब। मतलब ऐसे लेवल बने हुए हैं, ऐसे। आप फाइनली पहले में जंप करके आ रहे हैं तो लाइमन, दूसरे में आ रहे हैं तो ब्रैकेट, ओ बामर, तीसरे में आ रहे हैं तो ब्रैकेट, ओ, पाशन, चौथे में ब्रैकेट, पांचवें में फुंड, ऐसे। ठीक है, तो लाइमन, ब्रैकेट, पाशन, फुंड। ठीक है, लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट, फुंड। तो देखो आप, आप, आप कहीं से, कहीं से वन में जंप करेंगे, वन में जंप करेंगे तो क्या बनेगा? लाइमन। कहीं से टू में जंप करेंगे तो बामर, कहीं से थ्री में तो पाशन, कहीं से ब्रैकेट, फुंड। यही तो बताया मैंने आपको। ठीक है, अब सबसे छोटी वेवलेंथ कब आएगी? सबसे छोटी वेवलेंथ कब आएगी? जब आप टू से वन में आए, टू से वन में आएंगे तो मिनिमम, तो सॉरी, अ, मैक्सिमम, टू में आएंगे तो मैक्सिमम, वन से टू में ट्रांजिशन तो मैक्सिमम, टू से सिक्स लिखा गलत है, मैं सही कर देता हूं इसको। टू से थ्री में कैसे सिक्स लिख दिया यहां पे, किसी नादान बालक ने सिक्स लिख दिया यहां से, तो सही कर देता हूं। फोर में फोर से फाइव, फाइव से सिक्स। ऐसे मिनिमम के लिए क्या करोगे? इंफिनिटी से वन में, इंफिनिटी से टू में, इंफिनिटी से थ्री में, सब में इंफिनिटी, सब में इंफिनिटी, सब में इंफिनिटी। सर ये समझ में नहीं आया, थोड़ा डिटेल में देखो। सिंपल सी बात है भाई, आप लाइमन में सबसे बड़ी वेवलेंथ, सबसे कम एनर्जी, तो टू से ही तो जंप करोगे, टू से ही तो जंप करोगे। आप बामर में, बामर में, बामर में चाहते हो सबसे बड़ी वेवलेंथ, सबसे कम एनर्जी, तो थ्री से ही तो जंप करोगे। ऐसे ही आप बाकियों का, ऐसे बाकियों का सबसे बड़ी वेवलेंथ वन में इंफिनिटी से कूद पड़ो, सबसे छोटी वेवलेंथ वन से इंफिनिटी में कूद पड़ो, इंफिनिटी से वन में कूद पड़ो, सबसे बड़ी छोटी वेवलेंथ क्यों? सबसे ज्यादा एनर्जी, तो सबसे बड़ी वेवलेंथ मतलब सबसे कम एनर्जी, तो यहीं से कूदोगे, यहीं से कूदोगे, यहीं से कूदोगे, यहीं से कूदोगे। तभी तो, तभी तो लाइमन की जब बात हुई तो लाइमन पहले में आना था तो पहले से दूसरे में आएगा तो सबसे बड़ी वेवलेंथ, दूसरे से तीसरे में, तीसरे से चौथे, चौथे से पांचवा, पांचवें से छठे में, इनके बीच ट्रांजिशन में सबसे बड़ी वेवलेंथ होगी, सबसे कम एनर्जी होगी। अगर आप इंफिनिटी से कूद के आओगे पहले में, बहुत बढ़िया, इंफिनिटी से, इंफिनिटी से, इंफिनिटी से, तभी तो बोला इनका एन टू दो से लेके इंफिनिटी में कुछ भी हो सकता है, तीन से इंफिनिटी में कुछ भी हो सकता है, चार से इंफिनिटी में कुछ भी हो सकता है, ऐसे। अब ये कौन सा पैट, कौन सा विजिबल, कौन सा इंफ्रारेड होगा, आप याद रखा करो यू वी आई। इसका मतलब क्या हो गया? Ultraviolet, visible, infrared. Lyman में अल्ट्रावायलेट होता है, यहां पे कुछ अल्ट्रावायलेट कुछ विजिबल, यहां पे इंफ्रारेड, इंफ्रारेड, इंफ्रारेड। ये एक बार सवाल आया है, बामर का सबसे छोटा वाला कहां होता है? अल्ट्रावायलेट, बाकी सब विजिबल, बाकी सब विजिबल। लाइमन का पूरा पोर्शन अल्ट्रावायलेट में, बाकी सबका पूरा पोर्शन इंफ्रारेड में। और ये इंपॉर्टेंट है, तुम जानते हो ये सवाल आया है कई बार। सबसे पहली बात जो मैं पूछ रहा हूं बताना मुझे कमेंट करके, लाइमन की सबसे छोटी वेवलेंथ जो होती है वो क्या होती है? लाइमन की सबसे छोटी वेवलेंथ क्या होती है बताओ। लाइमन की सबसे छोटी वेवलेंथ क्या होती है बताओ। और बामर की सबसे छोटी वेवलेंथ किस रीजन में आती है? बामर की सबसे छोटी वेवलेंथ किस रीजन में आती है? यह सारी बातें आपको बतानी है, ठीक है, सारी बात आपको बतानी है। अब बाइंडिंग एनर्जी मैंने आपको बताया था क्या होता है, नेगेटिव ऑफ टोटल एनर्जी, है ना। एक्साइटेशन एनर्जी एक लेवल से दूसरे लेवल तक जाने में जो एनर्जी चाहिए होती है उसको बोलते हैं एक्साइटेशन एनर्जी। और एक लेवल से दूसरे लेवल में जाने के लिए जो पोटेंशियल चाहिए होता है उसको बोलते हैं एक्साइटेशन पोटेंशियल। ठीक है। अच्छा, कुछ पॉइंट याद करने के लिए, कुछ पॉइंट याद करने के लिए, जैसे कितनी नंबर ऑफ लाइंस बनेंगी। कहीं से अगर आप वन में आओगे, कहीं से अगर आप वन में आओगे तो नंबर ऑफ लाइंस का फॉर्मूला होता है ये। मुझे जरा बताना कितनी बार ये सवाल आया है neet में, मुझे बताना कितनी बार neet में सवाल आया है। कहीं से भी अगर आप वन में ट्रांजिशन मारोगे तो कितने एमिशन स्पेक्ट्रम लाइंस बनेंगी? N N minus one divide by two. कहीं से अगर आप किसी और ऑर्बिट में, मतलब एन से एम में कूद रहे हो, दूसरे से तीसरे में, चौथे से छठवें में, सातवें से दसवें में, आठवें से नौवें में, ऐसे किसी उसमें ट्रांजिशन अगर हो रहा हो तो कितनी लाइन बनती है? N minus M divide by into N minus M plus one divide by two. आप दसवें से पांचवें में, दसवें से दूसरे में, दसवें से तीसरे में, दसवें से सातवें में अगर ट्रांजिशन मार रहे हो तब क्या फॉर्मूला होगा? तब एन माइनस एम, एन हो जाएगा दस, एम हो जाएगा सात, ऐसे ना, या जो भी हो। तो n minus m into n minus m plus one divide by two, ये हो जाएगा नंबर ऑफ लाइंस। खुद देखना कितने क्वेश्चन आए हैं भाई साहब, दो से तीन क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। ठीक है, आओ एक्सरे की बात करें, एक्सरे की बात करें। एक्सरे बहुत सिंपल से शब्दों में बताया जाए, दो तरह के स्पेक्ट्रम होते हैं, कॉन्टिन्यूअस एक कैरेक्टरिस्टिक। ठीक है, एक्सरे है क्या? जब भी कोई चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेट होता है, एनर्जी रेडिएट करता है, बात खत्म, पैसा हजम। हुआ क्या, एक बहुत हाई एनर्जी के चार्ज पार्टिकल को बम्बार्ड कराया गया किसी टारगेट पे, तो जाएगा तो खूब सारा टकराएगा, खूब सारा टकराएगा, खूब सारा वेलोसिटी चेंज होगा, खूब सारा वेलोसिटी चेंज होगा, एक्सेलरेट होगा, एक्सेलरेट होगा तो रेडिएशन देगा, एक्सेलरेट होगा तो रेडिएशन देगा। इसको बोलेंगे कॉन्टिन्यूअस एक्सरे स्पेक्ट्रम। मतलब क्या हुआ, कोई एनर्जी वाला पार्टिकल आया, कोई एनर्जी वाला पार्टिकल आया, इतनी एनर्जी लेके आया, बार बार टकरा रहा था तो एनर्जी दे रहा होगा। एकदम से सबसे ज्यादा एनर्जी कब देगा? जब सबसे छोटी वेवलेंथ देगा। तो सबसे छोटी वेवलेंथ कितनी आ सकती है? ईवी बाई एच सी। तो एक्सरे पैदा क्यों होता है? एक हाई एनर्जी का चार्ज पार्टिकल जब बहुत बार टकराता है तो बहुत बार एनर्जी रिलीज करता है, तो जो एनर्जी रिलीज होती है बहुत ज्यादा होती है। उस एनर्जी का नाम नहीं पता था, उस वेव का नाम नहीं पता था, इसलिए उसको एक्सरे बोल दिया गया। एक्स, जिसका नाम ना पता उसको एक्स रख दो, ठीक है, इसलिए नाम एक्सरे रख दिया गया। सबसे छोटी वेवलेंथ मतलब सबसे ज्यादा एनर्जी कितनी दे सकता है? मान लो मैं पार्टिकल हूं, आके टकरा के एकदम से मर गया, तो जितनी एनर्जी थी एक ही बार में दे दी मैंने, जब एक ही बार में दे दी तो कितनी एनर्जी रिलीज होगी? Lambda minimum is equal to EV by HC. V accelerating potential है, we accelerating, ये एचसी बाई ईवी होना चाहिए, एचसी बाई ईवी होना चाहिए।
तो लैम्डा मिनिमम क्या जाएगा? Inversely inversely proportional to voltage हो जाएगा। वी एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल है, वी क्या है? एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल है। तो ये कोई चार्ज पार्टिकल आ रहा था, मल्टीपल कोलिजन कर रहा था, तो ये लगातार जो रेडिएशन कर रहा था इसको हम बोल रहे थे कॉन्टिन्यूअस एक्सरे स्पेक्ट्रम। तो कॉन्टिन्यूअस एक्सरे स्पेक्ट्रम किसकी प्रॉपर्टी है? जो एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल है उससे रिलेटेड है, उससे रिलेटेड है। अच्छा, और, और जो, जो, जो कैरेक्टरिस्टिक स्पेक्ट्रम है वो क्या है? ये चार्ज पार्टिकल आया, टकराया, यहां से एकदम से कांड किया, इसने यहां से एक इलेक्ट्रॉन को बाहर कर दिया, यहां से उसने एक इलेक्ट्रॉन को बिल्कुल बाहर कर दिया, तो इलेक्ट्रॉन चला गया। अब इस इलेक्ट्रॉन को भरने के लिए इसके आस पड़ोस के लोग आएंगे, इसके आस पड़ोस के लोग आएंगे। तो अगर मान लो बातों बातों में कभी इसने के शेल का इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो उसको भरने के लिए कौन आएंगे? अगर कभी के शेल का इलेक्ट्रॉन निकल गया तो उसको भरने के लिए लोग एल शेल के लोग आएंगे, एम शेल के लोग आएंगे, एन शेल के लोग आएंगे। तो सबसे ज्यादा चांस किसके? एल शेल के लोगों के आने के ज्यादा चांस है, फिर एम शेल के, फिर बाकी के। इन सबकी एनर्जी ज्यादा होगी क्योंकि दूर से आएंगे, लेकिन एनर्जी ज्यादा होगी लेकिन चांसेस कम होंगे। नंबर ऑफ चांस मतलब जितनी ज्यादा बार आ सकते हैं, जितनी बार ज्यादा पॉसिबिलिटी है, जितने ज्यादा ट्रांजिशन होंगे उतनी ज्यादा ही इंटेंसिटी के चांसेस बनते हैं। तो इंटेंसिटी प्रोपोर्शनल टू होता है कितने ज्यादा ट्रांजिशन हुए, कितने ज्यादा फोटोन एमिट हुए, नंबर ऑफ फोटोन के। और नंबर ऑफ फोटोन कितने हो सकते हैं? जिसके आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी। आने की प्रोबेबिलिटी किसकी है? एल से के में जो आएगा उसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। चलो ठीक है, तो तभी तो जब, जब कोई चार्ज पार्टिकल आता है, टकराता है और एक इलेक्ट्रॉन को नॉकआउट कर देता है, तो उसको भरने के लिए बगल वाले लोग आते हैं, तो सबसे ज्यादा चांस किसके बनते हैं? एल वाले बनते हैं। इसका मतलब के अल्फा की पीक बहुत ज्यादा है, इसकी इंटेंसिटी ज्यादा है, लेकिन इसकी वेवलेंथ देखो ज्यादा है। वेवलेंथ ज्यादा होने का मतलब क्या? एनर्जी कम है, ऑब्वियसली इसकी एनर्जी कम होगी, तो ये अल्फा सीरीज है। बीटा वाले की एनर्जी ज्यादा होगी लेकिन इंटेंसिटी कम होगी, क्योंकि इसके आने के चांसेस कम है। तो चांसेस कम है इसीलिए इंटेंसिटी कम है, लेकिन एनर्जी ज्यादा होगी। गामा हो नहीं सकता, तुम जानते हो। अच्छा, बातों बातों में हो सकता है एल शेल का इलेक्ट्रॉन नॉकआउट कर दे, एल शेल के इलेक्ट्रॉन को भरने के लिए एम वाले लोग आएंगे, इसके चांस ज्यादा है लेकिन एनर्जी कम है, इसके चांस कम है लेकिन एनर्जी ज्यादा है, तभी तो एल अल्फा के इंटेंसिटी ज्यादा है एल बीटा से। अच्छा, के पहले आएगा एल बाद में आएगा, क्योंकि के वाले की एनर्जी ज्यादा होगी तो पहले कम वेवलेंथ पे मिल जाएगा, एल वाले की एनर्जी कम होगी इसलिए वो ज्यादा वेवलेंथ पे मिलेगा, इसलिए वो ज्यादा वेवलेंथ पे मिलेगा। एक्सरे क्या होता है? एक्सरे के दो, दो चीजें हैं, कॉन्टिन्यूअस और कैरेक्टरिस्टिक। कॉन्टिन्यूअस क्यों आता है? इलेक्ट्रॉन मल्टीपल कोलिजन में जाता है इसलिए उसकी वेलोसिटी चेंज होती है, इसलिए वो एनर्जी रिलीज करता है।
सबसे बड़ी वेवलेंथ क्या हो सकती है पता नहीं, सबसे छोटी क्या हो सकती है, lambda minimum is equal to S C by E V, ठीक है। अच्छा, जो कॉन्टिन्यूअस होती है वो कैरेक्टरिस्टिक होती है, वो क्या होती है, जब मान लो इलेक्ट्रॉन आया, कभी-कभी ऐसा हो सकता है एटम के के शेल का इलेक्ट्रॉन उड़ा दे, एल शेल का इलेक्ट्रॉन उड़ा दे, एम शेल का इलेक्ट्रॉन उड़ा दे, तो के शेल का इलेक्ट्रॉन उड़ाएगा तो उसको भरने के लिए एल एम एन ओ वाले आएँगे। एल वाले के आने के चांस ज्यादा है, मतलब नंबर ऑफ फोटॉन्स ज्यादा हो सकते हैं, मतलब इंटेंसिटी ज्यादा हो सकती है, तभी तो के अल्फा की पीक बड़ी होती है, के अल्फा की पीक बड़ी होती है और के बीटा की पीक छोटी होती है। लेकिन एनर्जी के बीटा की ज्यादा होगी, के गामा की और छोटी पीक होगी, लेकिन एनर्जी बहुत ज्यादा होगी, लेकिन इसको हम दिखाते नहीं। एल अल्फा, एल अल्फा की एनर्जी कम होगी, तभी तो बड़ी वेवलेंथ में है, उसमें एल अल्फा की बड़ी पीक होगी, मतलब बड़ी इंटेंसिटी होगी एल बीटा से। तो ये हो गया कॉन्टिन्यूअस और कैरेक्टरिस्टिक स्पेक्ट्रम। ये दोनों बातें हमने आपको बता दी। मोजले लॉ, मोजले ने एक्सरे के के अल्फा सीरीज को पढ़ा। किसको पढ़ा? के अल्फा सीरीज को पढ़ा। के अल्फा सीरीज को पढ़ने के बाद उन्होंने, उन्होंने नोटिस क्या किया? उन्होंने नोटिस किया कि जो फ्रीक्वेंसी है, जो रेडिएशन हो रहा है, उसमें जो आ रहा है वो जेड माइनस वन के प्रोपोर्शनल आ रहा है, मतलब वन अपॉन लैम्डा रूट का वो जेड माइनस वन के प्रोपोर्शनल आ रहा है। ये देखा, उसी के हिसाब से उन्होंने पीरियोडिक टेबल का बोला अरेंजमेंट करो, मजा आएगा। फिर उसके हिसाब से जब उन्होंने अरेंजमेंट करवाया ना भाई, तो मजा ही आ गया, सारी सारी पीरियोडिक टेबल दुरुस्त हो गई। तो रूट एफ को अगर हम जेड के साथ देखें, जेड के साथ देखें तो कुछ ऐसा आता है, ऐसा आता है। मतलब क्या हुआ, अलग-अलग जेड के लिए, अलग-अलग जेड के लिए ऐसा आता है, ऐसा आता है। इस पर क्वेश्चन आया है, दो तीन बार आया है। फ्रीक्वेंसी दे देंगे, कंपेयर करवाएँगे, वेवलेंथ दे देंगे, कंपेयर करवाएँगे, लैम्डा वन लैम्डा टू दे देंगे, Z two Z one compare करवाएँगे। इस पे भी सवाल आता है, एक सवाल जेईई मेंस में आता है, बाकी neet में भी हर साल एक या कभी नहीं आता है, कभी आता है, लेकिन आता जरूर है। हर दो तीन साल में एक सवाल जरूर पूछ लिया जाता है। तो भैया ये माइंड मैप सीरीज का उद्देश्य था कि कम से कम समय में पूरा चैप्टर तुम्हारे आँखों के सामने से गुजरा दिया जाए, फटाफट कुछ भूले बिसरी बातें याद आती रहे, इसलिए माइंड मैप सीरीज था। ठीक है, तो इस माइंड मैप सीरीज के बाद देखने के बाद उम्मीद ये करते हैं हम कि तुम्हें ये पूरा चैप्टर फटाफट रिवाइज हो गया होगा। ठीक है, ध्यान रखना, मस्त रहना, मौज में रहना, जल्दी मिलेंगे।